दो आगा के लिए ग्रह मन्तर कुड़ा की ऊपोसित हो ईसे अगुटिका हाम पासर एम हूटता आग अग्रहाम अधार में जन्गरना भवन का उद्लेका विए एस लिए में आसाम की जन्ता को भेड़ सारी सुँब कामनाये देना चाहता हुं मित्रो लोग तंत्र के अंदर हम जन मानस कुछ इस प्रकार से 75 साल में हो गया है कि मांगो के आधारिक लोग तंत्र हुआ है डिमांड भीवन लोग तंत्र की रचना हो गई कहीं पर पानी नहीं मिलता है, कहीं रोड नहीं हुए, कहीं स्कूल की व्योस्ता नहीं है कही medical सुविधाय नहीं है, कही आवास की व्योस्ता नहीं, कही ड्रेनेज की व्योस्ता नहीं है, कही पीने की पानी की व्योस्ता नहीं, ये सारी कम्यों की तो चर्चा होती है देश में, बहुत सारे पंडी के कम्यों के बारे में बात करते हैं, परंटु एक कम्या क्यूं है, इस पर चर्चा कभी नहीं है किए एक कम्यां चुनाव का मुता बनती है एक कम्या सरकार बनाने लाने का कारण बनती है आज पर इन कम्यों सेओ निप्दारा कैसे करेंगे छो पर कम ही चर्चा होती है पर मैं अगर निप्तारा पाना है किसी भी देश को पाना है तो उसका प्लानिंग ठीक होना चाहिए और प्लानिंग तभी ठीक हो सकता है जब सपिक जंगन्ना उपलब्द हो जंगन्ना ही बता सकती है कि देश में विकास कहां पर कम है जंगन्ना ही बता सकती है कि हमारे देश में स्टी की स्थिती क्या है पहाड़ों पर किस प्रकार का जीवन लोग व्यत्तित कर रहे हैं गाव कस्मों में किस प्रकार का जीवन व्यत्तित कर रहे हैं शहर में किस प्रकार का जीवन व्यत्तित कर रहे हैं इसका वणन और संख्या दोनों जनगन्ना से ही मिलता है और बजेट का प्लानिंग अगर जनगन्ना के रिखांति किये हुए विकास के नक्से के आधार पर होत बेस्ट के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदीजी ने इसी लिए जन करना को बहुत महत्यों देने का सुरू से ही उसको बहुत महत्यों देने का निने किया है और अब गुरू मंत्राले ने तही किया है कि अधुनिक से अधुनिक टक्निक के अदार कर जन गर्ना को साइंटिफिक बनाये जाएगा सटीग बनाये जाएगा बहु आयामी बनाये जाएगा और उसके डेटा के विशलेचन की सारी वियोस्ताय की जाएगी और जन गर्ना को केवल जन संख्या और जन संख्य की के आखड़ों के साथ नहीं विकास के आयोजन का विकास के प्लानिंग का आधार बनाने के लिए एक नई सुरुवात बेश के प्रदान मंत्री नरेंडर मोदी जी की सुरुवात में हुई उनके नेक्रुतों में हुई और मुझे पुरा विश्वास है 2024 के पहले बले ही हमें कोविड ने हमारी स्पीड कम की हो परंटू RGI कार्याले का संपून आधूनी करन हम समाप्त कर देंगे एक ऐसे software की निर्वीती करेंगे जो अनेग प्रकार के काम एक साथ करेंगे मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने जन गन्ना को बहुत हलके से लिया देशना ये नाते हमने बहुत हलके से लिया समाजे नाते बहुत हलके से लिया जन सांखी की जन गन्ना जन सांखी की तस्वीर हमारे सामने लादी दैमोग्राफिक चेंज की तस्वीर हमारे सामने लादी देश का आर्थीक विकास का नक्सा और आर्थीक विकास में पीछे पड़ गए भोगोलिक शेत्र और सामाजिक समुहों को इंगीत करती हैं बताती है सामाजिक सन्जर्षना में होते हुए बदलाव को भी यही जनगण्ना हमें परिचय कराती है और भासकिया और सांस्क्रितिक परिचय भी यही जनगण्ना कराती है इतने बहु आयामी एक्सरसाइज को बहु आयामी कवाहत को दुर्भाग्य से अब तक जितना महत तो मिलना चाहिए था वो नहीं मिला और मैं बड़े विश्वात से हमेशा कहता हूँ विकास का खांका खिंचना ए अच्छे जनगन्या के रिपोर्ट के अलावे सब्भव ही नहीं है और आप लोगों की रिस्पोंसिलिटी है आप लोगों की जिम्मेदारी है कि ए देश विकास के रास्ते पर आगे चल पुड़ मगर मैं आपके काम की कठिनाईयों को जानता हूँ 130 करोण लोगों के घर गर जाकर घर की सारी सुविधाएं उनसे पूछ कर जबकि बहुत सारे लोग नौन कॉपरेटी भी होते हैं बहुत सारे लोग असिक्सिक भी होते हैं और बहुत सारे लोगों को ये पूरी एक्सेसा सालों तक इसको ढंग से किया है जिसके आधार पर आज एक विक्सित भारत का नक्सा हमारे सामने खड़ा है हम आजादी के 75 साल में खड़े हैं आजादी का अमरूत महोचाव बना रहे हैं और हम सब ने तय किया है मोदी जी के नेत्रुतों में मोदी जी ने पूरे देश का आहवान किया है कि देश जब आजादी की सताब भी मनाता हो तो हर क्षेत्र के अंदर देश सर्वोचस्तान पर दुनिया में होना चाहिए इस प्रकार का 25 साल का आयोजन हमने करना है और अगर 25 साल का आयोजन इस प्रकार से करना है तो देश की छोटी सी छोटी समस्या पर हमने काम करना पड़ेगा चोटी सी छोटी समस्या का समधान करना पड़ेगा और इसलिए जंगरना बहुत धंग से तयार हो जरूरी है और इसमें भगीरत काम में आप लोगों का और राज्यों के मिन्सिपल कॉर्पोरेशन के पंचायोत के जो कर्मचारी है इनका काम बहुत कठीन है मैं जानता हूँ जन्गन्दा आकड़ों का एक मात्रस्त्रोथ होता है सरकार की राज्यसरकार और केंडर सरकार दोनिती नित्यों के नियोजन और निरूपन इसी के आधार पर किये जाते है राष्टिय और अंतराष्टिय अभिकरनों स्कॉलरों व्यापारियों और उद्योगपतियों भी उद्योगपती भी इसी के आधार पर भारत का आगे का विकास का नक्से का परिंचय लेते हैं और धेर सारे सर्वेक्षनों से एक जंगर्ना एक साथ हमें बचा लेती बार बार किये जाने वाले खर्टों से बचाने का भी जंगर्ना काम करती हैं वित्रो अनुभवी सिद्ध डाटा के आधार पर जो नीने लिये जाते हैं वो नीने परिणाम लक्सी होते हैं और परिणाम दाई भी होते हैं उनका लक्स परिणाम की वर होता है और उसका फल परिणाम के रूप में आता है इसलिए अनुभवी सिद डाटा मिर्मित हो इसलिए इस बार हमने तई किया है कि आने वाली जंगन्ना जो अभी रुकी पड़ी है कोवीर के कारण वो जंगन्ना जब भी सुरू होगी वो ई जंगन्ना होगी इलेट्रोनिक जंगन्ना होगी और हंड्रेड परसंट विकास का खाता खीचा जाएगा मित्रो मैं आज जो भवन लोकारपन हुआ है इसके लागत और ख्रित्रफल और इसको घ्रीन भवन बनाया गया है इस सारी बातों में जाना नहीं चाहता परन्तु मुख्यमंत्री स्री हमंत विश्वसर्मा का बहुत बहुत धन्यवाद करन मित्रो जंगन्ना का जो काम है उसको हमने पेपर सेंसस से डिजिटल सेंसस की और मोडने का एक एक यासिक वर्च है इसलिए इस बार आप समका काम बहुत कथी अगर अगर धन से हम इसको सीख कर करेंगे तो सरल भी है क्योंकि आज देश में 50-50 आबादी ऐसी है एक बार उस खुद भरकर आपको भेग देंगे आपको वो टीडियस काम करने की जरूरत नहीं पड़ेंगे और मैं इसकी सुरुआत करने वाला हूँ मेरे परिवारे क्ला सभी सदस्यों का फॉर्म इस वरूप में भरकर मैं आपको जरूर आपके सौप्लेर पर भी है और मुझे बरोसा देश की जंता भी इसमें बहुत सहयोग करेंगे क्योंकि जंता के अंदर हमने जागूती करनी है कि जंगन्ना को नहे नजरिये के साथ देखना पड़ेगा ये समय की जरूरियाद और ये पूरी एक्सरसाइज हमने करते हैं तब सर्दार पटेल को जरूरियाद करना पड़ जो स्थाई सरूप में काम करता था उसको सबसे पहले स्थाई सरूप देने का काम 1951 में अब मारे पहले घुरू मंत्री सरदार वगलब भाई पटेल ने किया था और उस वक्त उन्होंने कहा था कि ये संगटन स्थाई होने के साथ ही भारत के विकास का नक्षा भी स्थाई रूप से बदलता भी रहेगा आगे भी बढ़ता रहेगा और अगर हमने एक काम को ठीक तरिक से केसे नहीं किया तो बहुत अंडिजारेबल रिजल्ट दिया है मैं वाक्या आग सरदार पतेर का रिपीट इसलिए करना चाहता हूं कि देश भर्क के जनगन्ना के साथ जुड़े हुए हमारे अधिकारी कर्मचारी यहां पर उपलब हमसे अपेक्सा रखी गई है कि इसको सही तरिके से करे और अनडिजारेबल नतीजों से बचे और प्र दिरे दिरे परंटु कॉंक्रीट काम करते हैं हमने इसके अंडर जन्मम्रुत्यू रजिस्टर को भी जोड़ना का प्रावदान किया है लगबग जूड़ी चुका है मगर इसका उपयोग भी बहु आया में उपयोग हम आने वाले जिनों में करने वाले हैं जैसे जन्म होन दिहाने के साथ ही जन्धनना रजिस्टर के कार्याले से ही वह मत्दाता सूचि के अंदर मत्दाता ए करी में रजिस्टर हो जा रुगति preguntas HO जाए या आप घर बदलेंगे नई रजिस्टर होगा ए कैसे में साएगा वश आपने रहने के लिए लिया है आप वहां ट्रांसपर होने वाले हो या आपने वैसे ही लिया है कहोगे कि हम रहने के लिए लिया है रहने के जाने के साथ ही यहां से मत डाता सूची में वो परिवर्थी अनेक प्रकार के काम इसके अंदर होने वाले हैं जिसे सरकार के अनेक विभाग को एड्रेस चेंज की मुश्किल से बाहर निकल जाना पड़ेगा और किसीने पहले बर्थ रजिस्टर कराना है फिर मत्दादा सूची में नागरिक बनने के लिए जाना है नूत्यु का डाखला लेना है फिर डिलीट हो या नव हो मत्दान प्रतिसद नीचा रहता है और टोम कि मैं एक सरल उदाहन के रूप में कहता हूं परन्तु अनेक प्रकार के इसके उप्योगों को हमने इसके आधार पर करने का नेना किया है मित्रो अब इसको इलेक्रोनिक शरूप से वेबसाइट पर भी रखा गया है हमारा भासा का मैपिंग भी आज इलेक्रोनिक और प्रि इसको अब नियमीत रूप से आगे भी रखा जाएगा तो इस जंगर्ना का भी रखा जाएगा और अनेक प्रकार के कामों को हम इसके साथ जोडने वाले हैं इसमें बहुत सारी जागरूप्ता की जरूरत है वगर आप चिंता मत तरिए टेलिवीजन चैनल दूरदर्शन ब इनन्ति करकर जागरूप्ता लाने के लिए इस बार प्रयास करने वाले हैं तुकि आबादे की अपेक्सित आयू देश की एज क्या होगी और देश की एज के अनुरूप विकास का नक्सा कैसे होगा जो बॉटम अप एप्रोच है इससे इतनी चीजों का तय होगा और टॉ कहा पर ह Wendy आ पर फिने के पानी की विवास्ता करनी है कहा पर सिक्सा की विवास्ता करनी है यहां पर लिस्ति काल आगा यहां पर ऑपने आप अतकि यहां पर उसको family planning की दुरुष्टी से concentrate किया जाएगा policy के coverage और policy के concentration के लिए ये जनगर्णा बहुत उपयोग करने वाली है और बहुत स्तर पर संसादनों का निर्मान कैसे हो और संसादनों का उपयोग सटिक कैसे हो इसका भी इसे उपयोग होने वाला है तो मैं बहुत आसानुवित हूँ नई जनगर्णा जो होने वाली है इसे और मैं मानता हूँ कि आप लोगों का काम कठिन है मगर आप पहली बार इस जनगर्णा करने जा रहा है पहली बार इलेक्रोनिक रूप से जनगर्णा करने वाले हैं जब जन्गन्ना का इधिया सालों तक लिखा जाएगा इसमें इस जन्गन्ना में जो हमारे कर्मयोगी भाई बेंड सम्मिलित है उनका नाम सुवन अक्सरों से लिखा जाएगा क्योंकि जो सुरुवाग करता है दुनिया उसको हमेशा याद करती है तो मुझे मालूम है ये कठिन काम है मगर हम सब ने मिलके करना है तो कि देश के विकास का अधार ये जन्गन्ना की सपलता है आज आसाम के जन्गन्ना भावन का उद्गाटन हुआ है देश का जन्गन्ना भावन भी अगस्तक बन जाएगा उसे मुझे वीवेग जी ने कहा है और जन्गन्ना करने वाले अपने घर में जल्दी पहुंच जाए ऐसी हमारी भी इच्चा है कि अपने खुद के घर में बैठ कर जन्गन्ना का काम करें आप सभी को देश भर के सभी कर्मरदी भाई लें यहाँ पर है उसको बहुत बहुत सुपकाम है मैं फिर से एक बार हिपिर करता हूँ देश के प्रधान मंत्री को देश के सरकार को आपके काम की मिलिष्ठा पर पूरा भरोसा है और सटीक जन्गन्ना के आधार पर आप विश्वास रखेगा 2047 में जब देश की आजादी की सताब्दी मनाए जाएगी देश हरक्षित्र में वीश्व में नमबर एक पर होगा ऐसे भारत की हम सब मिलकर रतना करेंगे बहुत बहुत सुबकामना और धन्यवाद वन्दे मातरो अमेन गावर प्रादे खाले पून पोट या कोई और मेन गवर पिसटे जे मसी चछात पॉस्टे भोही और मेन गावर पिसट जेट आमन गाव पुस्टेथ होएकंदियो ग्रह हम उन्ठिको राखी लुको फिल हॉन साला अला काल्ये मुकोली कोरे और भाखन प्रखांगाद बहुग कीटा गुर्टा पुर्णा कोठा है इती में ठेव लेकोर्स है और यह पिसोटे रावना हम बहुत जीम्सीय चले बिले जीम्सीय चोठ के बाता कर्चे खुसी आसे तो तिक आज इन्टर एक बेस्तोटा पुर्णा कर्चे खुसी रंखा ग पुर्णा को लेके अंट्रों मुंची को आखिए आमिन गाउट आमिन गाउट आमिन गाउट यह मुहर तोट जी होब हासल हिया होब हाइटी बढ़िए अन्टर पूर से लुको पिल खॉंसालर कालर का जले मुगली करार पर्वाइब हमां जलाइट एप आपके जले आ ही अरुष पुड़ी प्रूर भागते मान कस्वाट पॉसी असल मान कसवाट पॉसी आज्या सिल मंका सब्स्ट पॉसी तो आर पासोते तामल पॉराट पॉसी थोय और होंगो दिये में ख़मोंति डोटर हमांता भींसा हर माई कालो देट कर्चा खुसिये से रुडिनिया कर्चा खुसिरे और हम और पोसिटोर से ही केंडर के हम और जुगरागी